अब बात करते हैं नगर निगम की दिली नगर निगम एकी करण के बाद प्रशासन सक्त हो रही है इस कड़ी में MCD के सिविल नाइंज जोन की उपायों प्रिंस ने सक्त आदेश जारी किया है जिसमें समय पर दफ्तर ना पोशने वाले अधिकारियों और करमचारियों का वेतन काटा जाएगा वहीं बिना पूर्व सुचना के अनुपस्तित होने वाले अधिकारियों और करमचारियों का जारी कर कहा है कि कारे स्थल से तीन दिन तक अनुपस्तित पाए जाने वाले नगण निगाए के करमचारियों को निलंबित कर जाएगा सिविल लाइन जोन के उपायोत कारे अले द्वरा यह आदेश 26 मई को जारी किया गया था जिसमें यह भी कहा गया है कि पूर्व अनुमति के बगएर अनुपस्तित पाए जाने वाले करमचारियों को एक दिन का वेतन भी काट लिया जाएगा आदेश में कहा गया है कि बगएर किसी देरी के जन सेवाई समय पर ना पोचाना सुनिश्चित करने के लिए यह निर्देश जारी किया जाता है कि सभी अधिकारी सुबह 9 बजे तक कार्याले में उपस्तित हो जाएं मीडिया से एक वर्ग में ऐसी खबरे आती रही हैं कि करमचारी देर से कार्याले पहुचते हैं आदेश में कहा गया है कि यदि कोई करमचारी तीन बार अनुपस्तित पाया गया तो उसे फौरण निलंबित कर दिया जाएगा और उसके खिलाब आवश्यक कारवाई की जाएगी इसमें यह भी कहा गया है कि सभी करमचारी NSIC, MCD Smart App में अपनी पस्तिती दर्च करें मोबाइल से लगेगी हाजरी आदेश में यह भी कहा गया है कि सभी करमचारी और अद्गारी अपने अपने मोबाइल फोन में हाजरी के लिए निगम द्वारा जारी एप को डाउनलोड कर लें क्योंकि हाजरी केवल एप द्वारा ही मानने होगी जिन लोगों ने एप डाउनलोड नहीं किया है वे तुरंत मोबाइल में डाउनलोड करके उसका उप्योग चुरू करें और लेकनिया है कि निगम के एप पर हाजरी लगाने के लिए दफ्तर में पहुँच कर अपनी सेलफी के साथ लोकेशन अपलोड करना होता है यह समय सुबह अधिक्तम 9 बजे का है इसी प्रकार दफ्तर से चुट्टी के समय अपनी दफ्तर की लोकेशन के साथ सेलफी अपलोड करनी होती है वर्ष 2020 में कोरोना संक्रमन के बढ़ते मामलों को देखते हुए निगम ने बायोमेट्रिक से हाजरी की सुविदा बंद कर दी थी इसी दोरान निगम की सभी कार्यालों में मोबाइल एप से हाजरी की विवस्ता शुरू करी गई थी करमचारी की खुली पॉल नगर निगम में पदस्त करमचारी की पॉल उस वक्त फुल गई जब करमचारी की शिकायत निगमायुक्त आशीष वर्जिश के पास पहुँच गई शिकायत महुचते ही नगर निगम में हडकम पहुच गया दरसल नगर निगम अतिक्रमन शाका के कारेलत ब्रत्यपुरशोत्तम चोदरी नगर निगम में हाजरी लगा कर भीषण गरमी के कारण घर में ही आराम फर्मा राये थे जिसकी सूजना निगमायुक्त तक पहुँच गई करमचारी सप्ता में दो दिन नगर निगम आता था साथ ही हाजरी लगा कर तीन दिन घर में ही अराम करता था जिसकी पुष्टी सहायक अतिकरमन निरोदग अधिकारी सागर बोसकर ने द्वारा की गई है पुष्टिकरण के बाद निगमायुक्त ने कारवाई कर आठ दिन का वेतन तत्काल काटने का निर्देश दिये साथ ही गलती दोराने पर सेवा समाप्ति की भी चतावनी दे दी आदेश एक जोन का लेकिन हड़कम सभी जोन में सिविल लाइन जोन के उपायुक्त द्वारा निकाले गए आदेश का हड़कम सभी जोन में हैं रस्तपधिवार को निकाले गए इस आदेश के अनुपारंग में दूसरे जोन में भी असर दिक रहा है बताया जा रहे कि जादतर करमचारी और अधिकारी अब समय पर आने लग गए हाला कि कई अधिकारी और करमचारी को मुबाइल से हाजरी लगाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है नेटवर्क की समस्या के चलते करमचारियों को थोड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है तीनों MCD कर दी गई है एक उलेकनी है कि एकिकरण होने के बाद MCD के तीन उपायुक्त और अलग-अलग जोन में 22 अतरिक्त DC नियुक्त किये गई है और उन्हें विबाग आवंटित किये गई है अधिकारियों ने बताया था कि निगम करमचारियों को विवस्तित करने की प्रक्रिया चल रहा है और ये नियुक्ति के और विबागों का आवंटन इसी का हिस्सा है यह प्रक्रिया एक पकवाडे में पूरी की हो सकती है अधिकारियों ने बताया था कि निगम के केंद्रे प्रतिष्ठान विभाग के 24 मई को निख्तियों के संब्ध में एक आदेश जारी किया था तीन MHO को सोपा गया 12 जोन का कारेया दिली नगर निगम के जन स्वास्त विभाग में चिकित्सा स्वास्त अधिकारी स्थर के तीन अधिकारियों को 12 जोन का कारेबार सोपा गया है प्रशासनिक अधिकारी थानेश्वर कुमार की तरव से इस संब्ध में कार्याले आदेश जारी किये गए एमेचो डॉक्टर ललन राम वर्मा और एमेचो वन का कारेबार सोपा गया है उनके दिन मद्द दक्षन दिर पश्चमी तथा नजवकट जोन का दायत्व होगा डॉक्टर सत्या प्रकाश अहीर को एमेचो द्वित निउक्त किया गया है उन्हें सिटी सदर, पहाडगंज, केशवपुरम, करोलबाग, सिविल लाइन्स, रोहिणी और नर्यला जोन का जिम्मा सोपा गया डॉक्टर सोमेश्वर को एमेचो त्रित्या निउक्त किया गया उनके पास शाद्रा दक्षण और शाद्रा उत्तरी जोन का दैत्व होगा फिलाल नगर नगर में इतना ही, आप देखते ही नेक्स्टाइब न्यूस्टेशन